कह रहे थे कि खरवास के बाद सरकार बना लेंगे, कहाँ है? अपने हैं या अपने पार्टी से निकल गए? ये बातें जीतन राम Manjhi ने कल कही थी, लेकिन ये सिक्के का एक पहलू है। अभी दूसरा पहलू आपके सामने रखने जा रहे हैं। आप जानते हैं कि सिक्का बिना दोनों तरफ छपा हो तो नहीं चलता है, अनचलुआ हो जाता है। लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू बड़ा ही ज़्यादा दिलचस्प है, क्योंकि जीतन राम Manjhi को जो चाहिए एनडीए में वो मिलने की संभावनाएं तो कम नजर आ रही हैं। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि भीतर ही भीतर नीतीश कुमार ने जीतन राम Manjhi को ऑफर दे दिया है, लेकिन उससे बड़ा ऑफर जीतन राम Manjhi को मिल गया है महागठबंधन की तरफ से। लगातार आपने देखा होगा कि जीतन राम Manjhi जो कल बात बोल रहे थे, उस बात का अर्थ आप एक ही पक्ष देख रहे हैं, उसके पीछे के पक्ष को आप नहीं देख रहे हैं, क्योंकि ठीक उससे दो दिन पहले जीतन राम Manjhi ने एनडीए से एक मंत्रिमंडल और एक एमएलसी की सीट मांग ली थी। अब इसके बाद आप समझिए क्या होगा। क्या आपस की लड़ाई में भारतीय जनता पार्टी और जदयू एक सीट और एक मंत्रालय कुर्बान करने की स्थिति में है? अगर नीतीश कुमार ये समझते हों कि अगर ये सीट आ जाती है तो वो उन्हीं के खाते में रहेगी और भारतीय जनता पार्टी से अगर दिलवाने की कवायद भी करते हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी देने के लिए राजी हो जाएगी? किसी भी परिस्थिति में शायद नहीं होगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी नीतीश के सामने तो झुक सकती है पर Manjhi के सामने नहीं। और जब Manjhi को उससे बड़ा ऑफर दूसरे खेमे से मिल जाए और संभावनाएं बढ़ती नजर आए तो क्या जीतन राम Manjhi रुकेंगे? ये एक बड़ा सवाल है और ये सवाल हमेशा हाँ में जवाब दिया है, क्योंकि जब जब जीतन राम Manjhi को जरूरत महसूस हुई है तब तब उन्होंने पाला बदला है। जब उन्हें मुख्यमंत्री के पद से नीतीश कुमार ने हटाया था तो वो एनडीए में चले गए थे और कहा था कि नीतीश कुमार स्वार्थी और लालची हैं, लेकिन एनडीए में भी वो लंबे समय तक नहीं टिक पाए। विधानसभा चुनाव के बाद उन्होंने जब नीतीश कुमार वापस गए तो निकल करके बाहर चले आए और कहा कि अब ये हम लोगों के जैसे लोगों के लिए नहीं रह गया है। और खास करके महागठबंधन खेमे में आने के बाद उन्होंने एक बड़ा तीर मार दिया था। उन्होंने एक एमएलसी की सीट अपने पुत्र को दिलवा दी थी। समझौते का यही सबसे बड़ा फायदा उन्हें मिला था। आज भी उनके पुत्र जो मंत्री हैं वो एमएलसी बने थे महागठबंधन की सीट पर, आरजेडी ने उन्हें एमएलसी बनाया था। अब एक बार फिर से दोनों ही तरफ से नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी में क्या कुछ समझौते होते हैं उस पर निर्भर करता है। और जीतन राम Manjhi जो कह रहे हैं कि कहाँ गए वो लोग, पार्टी में है कि नहीं है, मृत्युंजय तिवारी ने साफ तौर पे एक बात कही है और उनकी बातों को यूं ही नहीं कह सकते हैं आप।
क्योंकि पार्टी के अधिकृत प्रवक्ता हैं और चीज़ों को यूं ही नहीं रखते हैं, बहुत सोच समझ करके तथ्यों को रखते हैं। आपने देखा होगा कि मृत्युंजय तिवारी ने बड़ा ऑफर दिया है और कहा है कि वो गार्जियन तुल्य है Bihar को बचाने के लिए और Bihar के विकास के लिए। Bihar में वर्तमान जो परिस्थिति और स्थिति है, नीतीश कुमार को उस जो कुनबे में फंस गए हैं, जिस डबल माइंड में वो है कि क्या करें, सरकार में रहें या हटे, उससे निजात दिलाने के लिए जीतन राम Manjhi एक बड़ा कदम उठा सकते हैं, क्योंकि सबसे जरूरी है Bihar को बचाना। Bihar जिस स्थिति में भी है और भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार पर दबाव बना रही है, कभी भी सरकार गिर सकती है और तब जीतन राम Manjhi के लिए कोई ऑफर नहीं होगा। इसलिए ऑफर रहते अगर आप वापस आ जाते हैं तो निश्चित रूप से आपके विषय में और आपके ऑफर पर, आपके डिमांड पर गौर किया जाएगा। अब देखने वाली बात होगी कि जीतन राम Manjhi जो कल ये बातें कह रहे थे कि कहाँ गए वो लोग जो सरकार बना रहे थे, क्या सरकार बनाने वालों में जीतन राम Manjhi की भूमिका अहम होगी? दूसरी तरफ तो चुप्पी है, क्योंकि चार सीट लेकर के जहां वीआईपी चुप्पी साधे हुए हैं, वहीं जीतन राम Manjhi इन चार सीटों का महत्व समझते हैं और लगातार बार्गेनिंग जहां एनडीए में कर रहे हैं, वहीं महागठबंधन के ऑफर को भी उन्होंने ठुकराया नहीं है, कभी भी खुल करके नहीं कहा है कि नहीं वो एनडीए छोड़ करके नहीं जा रहे हैं। अब ये जो स्थिति है और इस स्थिति में क्या कुछ होता है, क्या संभावनाएं प्रकट होती हैं, आरजेडी ने तो ऑफर दे दिया है, नीतीश ने भले उस ऑफर पर विशेष गौर नहीं किया हो, लेकिन जीतन राम Manjhi के करने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। देखिए क्या कुछ होता है, क्योंकि खरवास खत्म हो गया है और अब यही बातें ज़्यादा Bihar की राजनीति में महत्वपूर्ण रहेंगी और इन्हीं पर चर्चाएं भी होंगी। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार यहाँ जारी रहता है। आपने देखा होगा कि यूपीआई नंबर चल रहा है, आप उस पर हमें सहयोग भी कर सकते हैं। आपका किया हुआ सहयोग हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा शक्ति देने वाला होता है। नमस्कार।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।